यदि आप अलोचना जेलना नहीं चाते तो कभी भी कुछ नया करने का ट्राई मत कीजिए। ऐसा कहना है दुनिया के सबसे बड़े ओनलाइन साइट एमाजोन और दुनिया के सबसे अमीर आदमी जैब बैजोज का। जैब बैजोज 2017 में बिल गेट्स को पीछे छोड़ कर पहली बार दुनिया के सबसे अमीर आदमी बने। ऐसा इस वज़े से हुआ था क्योंकि उस समय एमाजोन के शेर्स में बहुत ही जादा उचाल आ गया था। मगर एमाजोन के शेर्स में दुबारा गिरावट आने की वज़े से दुबारा जैफ बैजोज नीचे आ गये थे। जैफ का जीवन बच्पन से ही संगर्ज से भरा रहा है। जब जैफ का जनम हुआ उनकी माँ 17 साल की थी और उनके पिता उनकी माँ और उनको छोड़ कर चले गए थे। तब जैफ की उम्र मातर 18 महीने की थी। आज की इस वीडियो में उनकी महनत और उनकी मुश्किलों से लड़कर दुनिया के सबसे अमीर आजमी बनने तक का सफर जानेंगे। इस कहानी की शुरुआत हुई 12 जन्वरी 1964 को जब अमेरिका के न्यू मेक्सिको में जैफ का जनम हुआ। जब जैफ पैदा हुए उनकी माँ हाई स्कूल में थी और उनके पिता जॉर्गंस उन्हें छोड़कर चले गए। और उनकी माँ ने करीब धाई साल तक उन्हें खुद ही संभाला। जब जैफ चार साल के हुए तब उनकी माने मैगवल बेजोज नाम के आदमी के साथ शादी की। में टी-ई-शौन नाम की एक कमपनी में काम करते हुए जैफ मकेंजी से मिले और 1993 में उन्होंने शादी कर ली। जैफ और मकेंजी के तीन बेटे हैं और उन्होंने एक लड़की को भी चाइना से अडॉप्ट किया हुआ है। कई सारी कमपनी में काम करने के बाद जैफ ने खुद का बिजनस करने की सोची। और लोगों की डिमांड को समझते हुए जैफ ने ये देख लिया था कि डोट कॉम का बूम आने ही वाला है। और उन्होंने अपने घर के गेराज से ही ओनलाइन बिजनस शुरू कर दिया। और उनके माता पिता ने भी जैफ को तीन लाग डॉलर दे कर उनकी मदद की। जैफ ने सबसे पहले अपनी कमपनी का नाम केडेबरा रखा था। जिसको बदल कर उन्होंने Relentless.com नाम कर दिया। और 1995 में ही अमेरिका की एक नदी के नाम पर जैफ ने अपनी कमपनी का नाम Amazon.com रख दिया। शुरुवाती समय में जैफ ने अपना सारा काम अपने घर के गेराज से ही शुरू किया। जहां पर उन्होंने तीन कमप्यूटर और कुछ ही एमपलोईज रखे हुए थे। और काम करते हुए जैफ की कमपनी का दो महीने में ही revenue हर हफ़ते 20,000 डॉलर होने लगा। और तीन साल के अंदर ही जैफ ने अपनी कमपनी का IPO भी ईशू किया। मगर यहां पर जैफ को सफलता नहीं मिली और जैफ को यहां पर जादा funding भी नहीं मिल पाई। जैफ मैनत करते रहे और Amazon का turning point तब आया जब Amazon ने 2007 में Kindle को launch किया। और 6 घंटे के अंदर ही वो out of stock हो गया। और Kindle लगबग 5 महिने तक out of stock ही रहा। 2017 में जैफ बिल गेट्स को पीछे छोड़ गर दुनिया के सबसे अमीर आदमी भी बन गए। जैफ आज इस मुकाम पर है जहां तक पहुँचने के लिए लोग जिरफ कलप नहीं कर सकते हैं। यह थी कहानी Amazon.com के CEO जैफ बैजोज की। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करकरी जाना। और आने वाले समय में आप इस चैनल पर किस तरीके की वीडियोज चाहते हैं। यह मुझे कमेंट बोक्स में जुरूर बता कर जाना। थैंक्स वर वच्छीं सुन्मा नेक्स वीडियो